आज मैं आप सभी को एक बहुत प्यारे बच्चे की कहानी बताने वाला हूँ जिसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था, बात बात पे गुस्सा आता था और उसे जब भी गुस्सा आता था ये कभी नहीं देखता था कि उसके सामने कौन खड़ा है, उसके मन में जो आता था वो बोल देता था। कभी-कभी तो ऐसा होता था कि उसके हाथ में जो भी चीज़ होती वो ज़मीन पे फेंकता और तोड़ देता। इस आदत से उसके मम्मी पापा काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके थे। उन्होंने कई बार उस बच्चे को समझाने की कोशिश की अलग-अलग तरीके से, लेकिन वो बच्चा मानने को तैयार नहीं था। फिर एक दिन ऐसा आया कि उसकी मम्मी ने उनकी टीचर कोचिंग टीचर से बात की, क्योंकि कोचिंग टीचर अकेली ऐसी थी जिनकी वो बच्चा बात सुनता था। उनकी ट्यूशन टीचर ने सारी बातें उनकी मम्मी की सुनी और उनसे कहा कि आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आने वाले कुछ ही दिनों में आपके बच्चे का गुस्सा पूरी तरीके से चला जाएगा। उसकी माँ को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन उन्हें लगा कि कोशिश करने में क्या जाता है। फिर रोज़ की तरह ट्यूशन टीचर घर आई और पढ़ाई स्टार्ट होने ही वाली थी। उनकी टीचर ने कहा बच्चे से कि आज हम पढ़ेंगे नहीं, आज हम एक गेम खेलेंगे। और जैसे ही उस बच्चे ने ये चीज़ सुनी उसके चेहरे पे स्माइल आ गई और वो उस घर के पीछे एक दीवार पे उस बच्चे के साथ गई और वहाँ जाके खड़ी हो गई। उन्होंने ये कहा कि गेम ऐसा है कि तुम्हें जब भी गुस्सा आए तुम्हें एक की लेनी है और इस दीवार में गड़ा देनी है, अब जितना भी हो थोड़ा बहुत। तो जैसा मैम ने कहा था बच्चे ने बिल्कुल वैसा करा। जब भी उसे गुस्सा आता वह घर के पीछे जाता उस दीवार पे एक कील गड़ा देता। और जैसे उस बच्चे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था तो पहले ही दिन उस दीवार पे दस कील उसने गड़ा दी। लेकिन इस कील गड़ाने में उसे मेहनत काफ़ी ज़्यादा करना पड़ रहा था। वो घर के पीछे जाता, कील उठाता, फिर गड़ाता, तो उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही थी। और उसके दिमाग में एक चीज़ आई कि जितनी मेहनत मैं इन कील गड़ाने में कर रहा हूँ उससे कम मेहनत में मैं अपना गुस्सा कंट्रोल कर सकता हूँ। फिर वैसे ही अगले दिन आठ कील गड़ी, फिर छः, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि उस दिन उसे बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आया, उसने एक भी कील नहीं गड़ाई। वो खुशी खुशी अपनी मैम के पास गया और उन्होंने बताया कि मैम आज मुझे बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आया और आज मैंने एक भी कील उस दीवार पे नहीं गड़ाई। मैम ने उसे थोड़ी सी शाबाशी दी और उनसे कहा कि अभी ये गेम खत्म नहीं हुआ है। अब जैसे तुम्हें जब गुस्सा आता था तुम उस दीवार पे एक कील गड़ा देते थे, अब जिस दिन तुम्हें एक भी बार गुस्सा ना आए उस दिन के एंड में जाके तुम उस दीवार में जितनी भी कील गड़ी उसमें से एक कील निकाल दोगे। तो फिर ठीक है, उस बच्चे ने फिर से वैसा करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन उस दीवार में कीलें काफ़ी ज़्यादा थी तो उस बच्चे को उस कीले को हटाने में कम से कम एक मंथ लग गए। और एक दिन ऐसा आया कि उस दीवार पे एक भी कील नहीं थी। वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया और अपने मैम के पास गया और मैम से कहा कि मैम चलिए मैं आपको आज कुछ दिखाता हूँ। वो उस दीवार के पास ले जाके उन्हें खड़ा कर दिया। उन मैम से कहा कि देखिए आज मैंने आज ऐसा दिन आया है कि मुझे आज बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आया और उस दीवार पे मैंने सारी कीलें निकाल दी हैं। मैम ने मैम ने उस बच्चे से पूछा कि इस दीवार पे तुम्हें कुछ दिख रहा है? बच्चे ने कहा नहीं मैम, सारी कीलें निकल चुकी है। मैम ने फिर से कहा कि ध्यान से देखो शायद कुछ दिख जाए। फिर उस बच्चे ने कहा कि हाँ मैंने सारी कीलें निकाल दी हैं, लेकिन दीवार पे कीलों के कारण कुछ निशान रह गए हैं। जब ये बात बच्चा समझ गया, मैम ने फिर कहा कि जब तुम गुस्सा करते हो यही होता है।
जैसे कि तुमने कीले निकाल दिए फिर भी उसके निशान रह गए हैं, और जब तुम अपने माँ बाप या किसी पे भी गुस्सा करते हो तो उनके दिल पे चोट लगती है, उन्हें दर्द होता है और वहाँ पे निशान रह जाते हैं। और फिर बाद में तुम कितनी भी उनसे माफ़ी मांग लो, वो निशान कभी नहीं जाते, वो दर्द हमेशा उनके दिल में रह जाता है। उस बच्चे को अपनी गलती का एहसास हुआ, वो भागते गए अपनी माँ के पास और उन्होंने ज़ोर से गले लगा दिया और उनसे कहा कि मम्मी मुझे मेरी गलती का एहसास है और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आज के बाद मैं कभी गुस्सा नहीं करूँगा। और उस दिन के बाद से उस बच्चे ने कभी गुस्सा नहीं करा। तो मोरल ऑफ द स्टोरी यही है कि गुस्से में कभी भी अपने चाहने वालों को, अपने जो आपसे प्यार करते हैं, अपने माँ बाप से कभी भी ऐसा कुछ ना कहें कि उनके दिल पे चोट लगे, क्योंकि माँ बाप और आपके साथ जो आपके चाहने वाले हैं वो अकेले आपके साथ डट के रहते हैं। कभी भी उन्हें दुख ना पहुँचाए, हमेशा उन्हें खुशी देने के प्रयास करें।